पाठ बारह, समुच्चय बोधक Conjunction. रागिनी और रजनी खेल रही हैं। हमारा निवेदन है कि आप लोग भोजन करें। पिताजी देर से स्टेशन पहुँचे, अतः ट्रेन छूट गई। निशी पढ़ रही थी, लेकिन उसका भाई खेल रहा था। चित्रों के नीचे लिखे वाक्यों में और, कि, अतः, तथा, लेकिन शब्द दो शब्दों अथवा वाक्यों को परस्पर मिला रहे हैं। ये शब्द समुच्चय बोधक अव्यय कहलाते हैं। समुच्चय बोधक अव्यय, जो अव्यय शब्द दो या दो से अधिक शब्दों अथवा उपवाक्यों को जोड़ते हैं, उन्हें समुच्चय बोधक अव्यय या योजक कहते हैं, जैसे और, अथवा, किंतु, अतः, क्योंकि, ताकि, इसलिए, तो, तथापि, अन्यथा या आदि। समुच्चय बोधक अव्यय के भेद। Kinds of conjunction. समुच्चय बोधक अव्यय के निम्नलिखित भेद हैं। समुच्चय बोधक अव्यय, संयोजक, विकल्पक, विरोध सूचक, परिणाम सूचक। एक, संयोजक, जो अव्यय दो अथवा दो से अधिक शब्दों अथवा वाक्यांशों या वाक्यों को जोड़ने में प्रयोग होते हैं, उन्हें संयोजक कहते हैं, जैसे और, एवं, तथा, अर्थात, जो कि आदि। उदाहरण, क, राम और रमेश साथ जाते हैं। ख, राकेश एवं सोहन दोनों खेलते हैं। ग, पिता तथा पुत्र एक साथ जाते हैं। घ, यह वही पेन है जो कि तुमने दिया था। दो, विकल्पक, जो अव्यय दो अथवा दो से अधिक वाक्यों अथवा शब्दों में किसी एक को त्याग या ग्रहण करने का बोध कराते हैं, उन्हें विकल्पक कहते हैं, जैसे या, या तो, ना अथवा नहीं तो, या या, न तो, न, चाहे आदि। उदाहरण, क, चाहे राधा आए चाहे संजू। ख, या तो चाय मंगा लो या ठंडा। ग, न तो राजू आया, न श्याम। घ, नौकर फल अथवा दूध लाएगा। तीन, विरोध सूचक। जो अव्यय दो वाक्यों में विरोध प्रदर्शित करते हैं तथा उनमें से किसी एक के निषेध अथवा ग्रहण का बोध कराते हैं, उन्हें विरोध सूचक कहते हैं। जैसे बल्कि, किंतु, अपितु, लेकिन, मगर, फिर भी, वरन आदि। उदाहरण, क, उसे मत बुलाओ, बल्कि स्वयं चले आओ। ख, चेतना आई थी, किंतु नमिता न आ सकी। ग, छुट्टी नहीं है, लेकिन मैं आऊँगा ज़रूर। घ, मैंने बहुत समझाया, फिर भी वह नहीं माना। चार, परिणाम सूचक। जो अव्यय दो वाक्यों को जोड़ते हैं तथा उनसे यह बोध होता है कि अगला वाक्य पिछले वाक्य का परिणाम है, उन्हें परिणाम सूचक कहते हैं। जैसे यद्यपि, तथापि, अतः, इसलिए आदि। उदाहरण, क, ट्रेन लेट थी, इसलिए मैं समय से पहुँच न सका। ख, आज स्वास्थ्य खराब था, अतः स्कूल नहीं गया। ग, मैंने कार्य नहीं किया क्योंकि समय नहीं मिल पाया। घ, छाता तो ले लो ताकि भीगो ना। परिणाम सूचक अव्यय निम्न प्रकार के होते हैं। एक, संकेतवाचक। तथापि, यदि तो, जो तो, यद्यपि आदि। दो, कारणवाचक। इसलिए, क्योंकि, जो कि, चूँकि आदि। तीन, उद्देश्यवाचक। ताकि, जिससे कि, यद्यपि, तथापि आदि।